बोल कृष्ण भगवान की जय। हिंदू धर्म में एकादशी तिथि पर मनाई जाने वाली गीता जयंती पर्व का क्या महत्व है? इस साल यह किस दिन मनाई जाएगी? हिंदू धर्म को अगर समझना है तो आपको एक बार गीता जरूर पढ़ना चाहिए। गीता में मनुष्य के जीवन से जुड़ी हुई हर तरह की समस्याओं को बहुत ही आसान भाषा में समझाया गया है। कहते हैं गीता सभी वैदिक ग्रंथों का सार है। गीता एकमात्र ऐसा ग्रंथ है जिसकी जयंती मनाई जाती है। कहा जाता है कि महाभारत के युद्ध में श्री कृष्ण के द्वारा जो उपदेश दिए गए उसे गीता कहा जाता है। गीता के उपदेश में जीवन जीने, धर्म का अनुसरण करने और कर्म के महत्व को समझाया गया है। इस साल 23 सितंबर को गीता जयंती है। माना जाता है कि जिस दिन श्री कृष्ण ने अर्जुन को गीता का ज्ञान दिया था, उस दिन मंगसर माह के शुक्ल पक्ष की मोक्षदा एकादशी थी, इसीलिए इस दिन को गीता जयंती के रूप में मनाया जाता है। इस दिन उपवास करने की मान्यता है। गीता जयंती के दिन उपवास करने से मन पवित्र होता है और शरीर स्वस्थ रहता है, साथ ही समस्त पापों से भी छुटकारा मिलता है। कहा जाता है कि इस दिन भगवान श्री कृष्ण ने अर्जुन को धर्म और कर्म को समझाते हुए उपदेश दिया था। महाभारत के युद्ध में श्री कृष्ण के द्वारा जो उपदेश दिए गए उसे गीता कहा जाता है। गीता के उपदेश में जीवन जीने, धर्म का अनुसरण करने और कर्म के महत्व को समझाया गया है। गीता ही एकमात्र ऐसा ग्रंथ है जिसकी हर साल जयंती मनाई जाती है। गीता को श्रीमद् भागवत गीता और गीतोपनिषद के नाम से भी जाना जाता है। ऐसा कहा जाता है कि गीता के उपदेशों का अनुसरण करने से समस्त कठिनाइयों और शंकाओं का निवारण होता है। गीता में श्री कृष्ण के द्वारा बताए गए उपदेशों पर चलने से व्यक्ति को कठिन से कठिन परिस्थितियों में भी सही निर्णय लेने की क्षमता का विकास होता है। गीता के उपदेश में जीवन को जीने की कला, प्रबंधन और कर्म सब कुछ है, इसलिए इस दिन गीता का पाठ अवश्य करना चाहिए। गीता जयंती का महत्व क्या है? हिंदू धर्म में श्रीमद् भागवत गीता की तरह ही गीता जयंती को बहुत महत्वपूर्ण माना जाता है। गीता में लिखे गए प्रत्येक श्लोक मनुष्य कल्याण के लिए लाभकारी माने जाते हैं। गीता के उपदेश के जरिए भगवान श्री कृष्ण ने मनुष्य को अच्छे बुरे और सही गलत का फर्क बताया है। इस दिन यदि गीता का पाठ किया जाए तो भगवान श्री कृष्ण का आशीर्वाद प्राप्त होता है। गीता जयंती पर क्या करें और क्या ना करें। अगर आपके घर में भगवत गीता है तो आपको निम्नलिखित खास बातों का ख्याल रखना बहुत जरूरी। श्रीमद् भगवत गीता को कभी भी आप जमीन पर ना रखें। इसके लिए आप हमेशा चौकी या स्टैंड का प्रयोग करें।
श्रीमद् भगवत गीता को हमेशा लाल और स्वच्छ कपड़े में लपेट कर रखें। श्रीमद् भगवत गीता को जिस कपड़े में रखें वो साबुत ही हो, कहीं से कटा फटा ना हो। श्रीमद् भगवत गीता को पढ़ने के बाद कभी भी खुला ना छोड़ें। परंपरा और विश्वास का देश है। हमारे धर्म कहते हैं कि प्रकृति की हर चीज में ईश्वर व्याप्त है, इसलिए यहाँ ईश्वर के साथ साथ पेड़ पौधों और धर्म ग्रंथों की भी पूजा की जाती है। इसीलिए यहाँ पर गीता जयंती मनाई जाती है। इस दिन जिन घरों में भगवत गीता का ग्रंथ है उसकी पूजा की जाती है और उसका पाठ होता है। कुछ जगहों पर तो लोग आज के दिन श्रीमद् भगवत गीता का पाठ भी रखते हैं। ऐसा करने से इंसान के ज्ञान और कौशल में वृद्धि होती है और वो सच के मार्ग पर अग्रसर होते हुए भी घबराता नहीं है। बोलो कृष्ण भगवान की जय, विष्णु भगवान की जय, भगवत गीता की जय।